नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल मूव ऑन Study में। आप लोगों के लिए बहुत ही खुशखबरी न्यूज आ चुका है। फ्रेंड्स देख सकते हैं आप लोग, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग अर्थात फ्रेंड्स jssc के द्वारा, jssc के द्वारा अभी अभी पुलिस अर्थात उत्पाद विभाग से वैकेंसी निकल चुका है। अर्थात फ्रेंड्स मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूं, देखिए क्या लिख रहा। सबसे पहले मैं देखिए विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार बाईस झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2022 देख सकते हैं आप लोग, उत्पाद सिपाही ये एग्जाम आपका 2018 में जो पहले हुआ था उसी के तर्ज पे लाया गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। देखिए क्या लिखा है, जे ई सी सी ई 2022 कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग झारखंड सरकार के पत्र संख्या 134 दिनांक ग्यारह एक दो हज़ार बाईस द्वारा अग्रशासित उत्पाद एवं पद निषेध विभाग के पत्रांक 2439 दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार ये वैकेंसी लिख रहा फ्रेंड्स। तो देखिए सबसे पहले आप लोगों को मैं ये बताना चाहता हूँ, आप लोगों के लिए झारखंड में बम्पर वैकेंसी आ चुकी है जो उत्पाद सिपाही के लिए। ये वैकेंसी इससे पहले जो आया था 2018 में उसे रद्द कर दिया गया था, तो उसी के तर्ज पे फिर से 2022 में ये वैकेंसी निकला है। और फ्रेंड्स आप लोगों के लिए इसमें अच्छी बात है कि इसमें जो चार्ज है आप लोगों का मात्र सौ रुपये चार्ज है, सौ रुपये चार्ज है। लेकिन इसमें एक परेशानी भी ये है ना, इसमें जो एज लिमिट है फ्रेंड्स वह ओबीसी के लिए 27 साल है, ओबीसी के लिए 27 साल है मेल के लिए, क्लियर है। और फीमेल के लिए ओबीसी में 28 ईयर है, क्लियर है। उसके साथ साथ ये वैकेंसी जो फ्रेंड्स देखिए परीक्षा शुल्क सौ रुपये होंगे। और देखिए परीक्षा शुल्क में छूट जो फ्रेंड्स देखिए अनुसूचित और अनुसूचित जनजाति के लिए पचास रुपये होंगे। लेकिन फ्रेंड्स इसमें ये ध्यान रखिएगा ये नॉन रिफंडेबल है, अर्थात फ्रेंड्स ये रुपीस आप लोग को फिर से फंड में, फंडिंग में नहीं दिया जाएगा, क्लियर है। अब देखिए मैं आप लोग को बता रहा हूँ फ्रेंड्स, देखिए झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता 2018 में सम्मिलित हुए वैसे आवेदक जो इस विज्ञापन की शर्तों और शैक्षणिक योग्यता निर्धारित आयु सीमा तथा अन्य अर्हताओं के अंतर्गत आवेदन देने के पात्र होंगे। यानी फ्रेंड्स जो 2018 में जो स्टूडेंट फॉर्म भरे थे, अगर वो भी स्टूडेंट इस फॉर्म को भरना चाहते हैं, बाई चांस आप लोग का अगर एज सीमित है तो आप लोग फॉर्म भर सकते हैं, इसमें आप लोग का चार्ज नहीं लगेगा। अर्थात वैकेंसी को भरने फॉर्म फ्रेंड्स आप लोग का चार्ज नहीं लगेगा, यानी आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट भर सकते हैं। अर्थात फ्रेंड्स जो 2018 में जो फ्रेंड्स जो फॉर्म भरे थे आप लोग, आप लोगों को ये फॉर्म भरने में फ्री में भराएगा। लेकिन आप लोग के कंडीशन ये है कि आप लोग को रजिस्ट्रेशन नंबर आप लोग को लिखवाना होगा, अर्थात फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन नंबर लेके लाना पड़ेगा, क्लियर है। ये आप लोगों का कंडीशन है, क्लियर है। अब देखिए रिक्तियों का विवरण, तो रिक्तियों का विवरण फ्रेंड्स दिखा दिया गया। देखिए यानी टोटल फ्रेंड्स जो सीट है इसमें पाँच सौ तिरासी सीट है फ्रेंड्स, टोटल जो सीट है पाँच सौ तिरासी यानी 583 है। उसके साथ साथ 30 सीट जो है महिला लोग के लिए, आप 12 सीट जो है खेलकूद कोटा के लिए है, क्लियर है। अब आप लोग इसमें देख सकते हैं किस किस कैटेगरी का कितने, अनारक्षित के लिए इतना है, आप लोग देख सकते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स ये था। अब इसके साथ साथ देख लीजिए इसमें, लेकिन एक चीज़ और ये खास बात ये है, ये आप लोग देख सकते हैं चार्ज कितना है, लेकिन इसमें सबसे मुख्य जो चीज़ है इसमें फ्रेंड्स जो मुख्य चीज़ आप लोग देख सकते हैं शारीरिक माप क्या बोल रहा, तो देख लीजिए आप लोग शारीरिक माप आप लोग इसे स्क्रीनशॉट कर लीजिए, क्या लिख रहा है आप लोग देख सकते हैं, क्लियर है। उसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ में ये देखिए न्यूनतम उम्र सीमा यानी कि मिनिमम जो एज है फ्रेंड्स एटीन ईयर्स है। उसके साथ साथ देखिए मैक्सिमम उम्र बता रहे देखिए जनरल कैटेगरी के लिए और ई डब्ल्यू एस के लिए पच्चीस साल है। ओबीसी अर्थात फ्रेंड्स बी सी वन के लिए, बी सी वन के लिए आपका है सत्ताईस साल और बी सी टू के लिए भी आपका सत्ताईस वर्ष है। उसके साथ साथ महिलाओं लोग के लिए आपका अट्ठाईस वर्ष है। अनुसूचित जाति और जनजाति पुरुष या महिला लोग के लिए थर्टी ईयर्स है। तो फ्रेंड्स ये था। अब उसके साथ साथ देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आप लोग हमेशा ध्यान दीजिएगा, इसमें झारखंड के नई गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ये फॉर्म भरना, अर्थात फ्रेंड जो स्टूडेंट झारखंड से मैट्रिक का एग्जाम दिए हैं, अर्थात फ्रेंड जो स्टूडेंट झारखंड में किसी भी संस्थान से मैट्रिक का एग्जामिनेशन दिए हैं वही स्टूडेंट इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल होंगे। क्लियर है? अर्थात आपको जैक से फॉर्म एग्जाम आप लोग को देना होगा झारखंड के किसी भी यूनिवर्सिटी से। क्लियर है? आप लोग को झारखंड का ही होना चाहिए। देखिए उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग झारखंड रांची की अधिसूचना संख्या दो तीन चार छः दिनांक बीस दो इक्कीस के आलोक में अभ्यर्थी को मैट्रिक दसवीं कक्षा झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा तथा अभ्यर्थी को स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान होना अनिवार्य है। यानी फ्रेंड्स आप लोगों को क्लास टेंथ, क्लास टेंथ जो अगर आप लोग पास किए ना तो आप लोग का झारखंड के किसी भी संस्थान से पास होना पड़ेगा। अगर आप लोग इंग्लिश मीडियम से भी मान लीजिए कि झारखंड से किए हैं तो उसके लिए सोचना नहीं है। मान लीजिए कि आप लोग ग्रिजली से किए हैं या बड़े बड़े कोई भी इंग्लिश मीडियम से अगर क्लास टेंथ पास किए तो भी आप लोग को सोचना नहीं है, बस आप लोग को झारखंड से करना था। क्लियर है? ज़रूरी नहीं है कि जैक एकेडमी से, आप लोग झारखंड के किसी भी संस्थान से कर सकते थे। क्लियर है? अब देखिए इंटर के लिए कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। इंटर आप लोग बिहार से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप लोग को टेंथ जो है कि झारखंड से ही करनी थी। ये है। अब देखिए इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह आ गया है फ्रेंड्स, आप लोग के लिए मैं बताना चाहता हूँ, इस बार जो एग्जाम जो होगा सबसे पहले तीन कैटेगरी में होगा। तो फ्रेंड्स तीन कैटेगरी में होगा, लेकिन सबसे पहले जो इस बार जो एग्जाम होगा वो आप लोग के लिए फिजिकल होगा। जी बिल्कुल, आप लोगों के लिए सबसे पहले फ्रेंड्स ये फिजिकल एग्जाम होगा, उसके बाद रिटन एग्जाम होगा और लास्ट टाइम मेडिकल होगा। तो देख सकते हैं परीक्षा का स्वरूप, सबसे पहले फ्रेंड्स फिजिकल अर्थात शारीरिक दक्षता होंगे, क्लियर है फ्रेंड्स। उसके साथ साथ रिटन परीक्षा होंगे, उसके बाद मेडिकल होंगे। ये आप लोग का है एग्जाम का स्वरूप। इसे फिर से देख लीजिए, परीक्षा निम्नलिखित तीन चरणों में ली जाएगी। सबसे पहले फ्रेंड्स मेडिकल होंगे, सॉरी फिजिकल, उसका लिखित परीक्षा, उसका चिकित्सक जांच। अब इसमें मेडिकल में क्या क्या है फ्रेंड्स आप लोग देख लीजिएगा, क्लियर है। अब इसके साथ साथ मैं देखिए लिख रहा, आप लोग देख लीजिए, ध्यान से, लिखित परीक्षा के लिए क्या है, देखिए मैं लिखित परीक्षा के बारे में बता रहा हूँ। तो लिखित परीक्षा जो होगी थ्री थर्ड स्टेज में होगी, यानी फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग को एक पेपर देना पड़ेगा हिंदी और इंग्लिश का, जो आप लोगों का टोटल 120 मार्क्स का परीक्षा होगी। इसमें आप लोग का 30% मार्क्स लाना पड़ेगा, अर्थात फ्रेंड्स आप लोग को 120 का 30%, तो 120 का 30% आप लोगों को मार्क्स लाना पड़ेगा, यानी फ्रेंड्स 36 नंबर आप लोग को लाना पड़ेगा। अगर आप लोग 36 नंबर लाते हैं हिंदी और इंग्लिश विषय मिला कर, यानी 120 में से, तो आप लोग पास कर गए, पास कर गए, यानी आप लोग का पेपर टू और पेपर थर्ड का पेपर चेक होगा। सेकेंड जो पेपर होगा फ्रेंड्स आप लोग का क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषा ज्ञान होगा, चाहे आप उर्दू रखें, संथाली रखें, बंगला रखें, मुंडारी रखें, हो रखिए, खड़िया रखिए या कुड़ुक रखिए, कुरमाली, खोट्ठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया, किसी भी एक भाषा को आप लोग रख सकते हैं। क्लियर है फ्रेंड? हिंदी इसमें नहीं है। क्लियर है? हिंदी इसमें नहीं है। आप लोग देख सकते हैं क्या क्या भाषा दिया है, उर्दू, संथाली, बंगला, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुक, ये सब दिया है। ठीक है, नागपुरी, खोट्ठा, पंचपरगनिया। इसके साथ साथ फ्रेंड्स देखिए पत्र तीन जो होगा, पत्र तीन यानी जीएस पेपर, इसमें देखिए जीएस जो पेपर होगा अर्थात friend GS plus general awareness अर्थात करंट अफेयर, ये 40 प्रश्न होंगे। क्लियर है? फिर झारखंड अर्थात झारखंड जीएस जो होंगे आपका, झारखंड जीएस होंगे 50 नंबर के होंगे, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। और विज्ञान, विज्ञान होंगे 20 मार्क्स के और मैथ्स केवल 10 मार्क्स के होंगे, यानी फ्रेंड्स टोटल 120 मार्क्स का एग्जाम होगा। रिटन परीक्षा आप लोग का बेस्ड ऑन जीएस है, अर्थात आप लोग फ्रेंड जीएस अगर आप लोग जीएस पे अगर फोर्स करते हैं तो आप लोग एग्जाम को निकाल सकते हैं। केवल जीएस से आप लोग का देख लीजिए कितना मार्क्स है, 110 नंबर आ जाएगा आप लोग का। ठीक है, बस यही था फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं क्या था। और अगर किसी चीज़ से अगर आप लोगों को समझ भी नहीं आया तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ये था, आप लोग देख सकते हैं भाषा क्या है, यानी इसका पूरा सिलेबस दिया हुआ है ये। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं क्या क्या लिख रहा है, आप लोग जो लैंग्वेज लेना चाहते हैं वो रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसी के साथ मैं अपना वीडियो को पॉज करता हूँ, और कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा। देखिए इसमें फिजिकल के बारे में भी लिख रहा, मैं बता देना चाहता हूँ। देख लीजिए फिजिकल क्या, पुरुषों के लिए 10 किलोमीटर, देख लीजिए फ्रेंड्स पुरुषों के लिए जो दौड़ होगा ना 10 किलोमीटर 60 मिनट में, 60 मिनट में, 60 मिनट में आप लोग को 10 किलोमीटर दौड़ना है। और महिलाओं लोग के लिए 40 मिनट में 5 किलोमीटर, यानी कि एक घंटा में पुरुषों को 10 किलोमीटर दौड़ना है और महिलाओं लोग को 40 मिनट में 5 किलोमीटर दौड़ना है। क्लियर है? और चिकित्सक जांच में आप लोग देख सकते हैं अस्थियों के शारीरिक बनावट में मुड़ा, घुटना, धनु पैर, समतल पैर, स्प्रीत सीरा, उंगलियों का उचित ढंग से नहीं घूमना, ये सब आप लोग देख सकते हैं क्या क्या लिख रहा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। अब देख लीजिए क्या क्या इसमें लिख रहा है, पास होने के लिए क्या क्या है देख लीजिए। अनारक्षित चालीस प्रतिशत देख सकते हैं, इसे भी क्या क्या लिख रहा है ये, है ना। तो चलिए आज का वैकेंसी था ये। चलो थैंक यू सो मच. आप लोग प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पल पल से जुड़ी हुई हर न्यूज़ को मैं आप लोग को बताता रहूँगा। चलिए thank you so much, best of luck, thank you so much.